रॉयल कैनन इंडिया का सबसे बहतरीन डॉग फूड सबसे अच्छा लीडिंग में ये चल रहा है आज हम लोग इस रॉयल कैनन डॉग फूड के टॉपिक को कवर करेंगे इसके इंग्रीडियन्स और सभी टॉपिक को समझेंगे ये कैसा डॉग फूड है ये देखेंगे ये सेफ है कि लाने का वो चेक करेंगे इसका प्रोटीन परसेंट फाइबर कितना रहता है वो बताएंगे और कैसा डॉग फूड है रिजल्ट बताएंगे तो गाइज चैनल को स्टार्ट करते हैं तो आप देख रहे हैं क्रिश पेट्स गाइज इसमें लिखा है सबसे पहले कि इम्यून सपोर्ट आपको दिख रहा होगा यह सबसे अच्छा इम्यूनिटी बढ़ाता है डॉग का और फिर डाइजेस्टे भेल्ट मतलब कि आपके डॉग को अगर आप रॉयल कैनन खिला रहे हैं तो कभी भी आपको पतला पॉटी का यह सब का अब शक नहीं करना होगा का मतलब चिंता नहीं करना पड़ेगा आपको यह डाइजेस्टेव ह Grade का और इम्युनिश्णि इम्म्यूनिटी बढ़ेगा यह आपको डॉक को Imal कैनन का पैकेज्ट खिलाना और यह जो बेमेलकिन यह 4 kg का बैग है ऐसे 1 kg का भी मिलता है 4 kg का भी मिलता है 3 kg का भी मिलता है और 10 kg का भी मिलता है इसका MRP भी बता देते हैं इसका MRP है जो की 2830 आपको मार्केट में 6% से 10% का डिसकाउंट पढ़ जाएगा बुल जाएगा आपको और इसमें प्रोटीन पढ़ता है आपको 32% का फाट पढ़ता है 16% का फाइबर पढ़ता है 7.7% का और आश पढ़ता है 2.7% का आश पढ़ता है 7.7% और फाइबर पढ़ता है 2.4% जो की मेरे हिसाब से अच्छा है यह डॉक्फूड में इसका इंग्रीडियन्स बताते हैं क्या के रहता है सबसे पहले तो राइस रहता है राइस रखा भी है और फिर चिकेन रहता है रियल चिकेन और फिर रहता है ग्लुटेन मील और फिर रहता है कॉन और फिर ग्लुकोजम और सब यह सब रहते हैं जो की ठीक है डॉक्फूड के लिए इतना रहना चाहिए यह सब और यह वाला डॉक्फूड जो मैक्सी पपी है वह थ्री मंच से फिफ्टीन मंच तक चलता है यह वाला इसमें थोड़ा सब प्राइस ज्यादा है बाकि सब बहुत अच्छा डॉक्फूड है यह चल रहा है नाइटीन सिक्स्टी एट से अभी तक चल रहा है यह बहतरी लीडिंग में है यह डॉक्फूड तो कुछ तो बात है इसमें अच्छा जो चल रहा है उतना पुराना से और यह मार्स का है ब्रांड जर लिखा हुआ होगा मार्स कंपनी का पेडिगरी भी मार्स बनाता है और इसमें फीडिंग गाइडलाइन भी रहता है और इसको दिख रहा होगा फीडिंग गाइडलाइन और इसको कीबल्स भी दिखा देता हूँ जो कि डॉप को च्यू करना है बहुत अच्छा रखता है यह सब कीबल्स बहुत टेस्टी रहता है उन लोग के लिए बहुत अच्छे से भी खाते है यह फूड आप खिला कर देखिए और इसमें सिलिकॉन जैसा यह रहता है कि सट जाए खराब ना हो डॉप फूड एक अच्छा बात बता है डॉप फूड का खुला रखने से ना सब न्यूट्रीशन खतम हो जाता है तो ना आप इसको एक जैसे डिब्बा में बन करके रख सकते हैं रूसी से निकाल रूसी स खिलाई है सबसे बेस्ट प्रोसेस है तो ओवर्रावल कंक्लूजन इसका बहुत अच्छा ग्रोथ आता है इससे और हिल्दी बहुत अच्छा रहता है कि मैं तो बूलूंगा यह बहुत अच्छा डॉप फुड है बट राइस का फ़ड़ा सा टेंशन रहता है तो इसमें फ पॉर पॉइंट फाइव स्टाइव सो थैंक्यू सो मुच पर वाचिंग वीडियो अच्छा लागे तो लाइक करें चैनल पर नहीं है तो सब्सक्राइब करें मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर थैंक्यू सो मुच